नमस्कार एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे चैनल बर बालूड में किसी सितारे की किस्मत चमकती है तो कोई गुम्रामी के अंधरे में खोजाता है कुछ ऐसा ही हुआ था बालूड एक्टर सुमीत सहगाल सहाब के साथ सुमीत सहगाल सहाब ने गुविंदा, मिथुन चक्रवर्ती, सत्रोहन सिना, धर्मेंद्रा जैसे कई बड़े कलाकारों के साथ सेकेंड लीड रोड के तार पे काम किया था और उनकी मासुमया तो लोगों को पसंद आती थी लेकिन बतार स्लो हिरो उन्हें कभी पहसान नहीं मिली और फिर अचानक एक दिन वो फिल्म दुनिया से कायाब हो गए और दोस्तों आज है इस बालिवट के सुपरसिद अपनिता सुमीत सहगाल सहाब का जनाम दिन इनका जनाम 18 फरवरी 1966 को मुंबई में हुआ था और आज वे 55 साल की हो गए है वैसे तो सुमीत सहगाल सहाब ने 1987 में अपनी फिल्म केरियर की सुरुआत की थी और उन्हेंने फिल्म इंसानियत के दुस्वन से बालिवट में डिव्यू किया था और इस फिल्म में सुमीत का किरदार कुछ खांस नहीं था लेकिन उनके रोल को सराह गया और इसके बाद उन्हें कई फिल्में मिली और साल 1987 से 1995 तक सुमीत सहगाल सहाब करीब 30 फिल्मों में नज़र आए उन्होंने बलक कई बड़े कलाकारे को साथ काम किया है और बतर सेकेंड लेड उनके किरदार की हमेशा तारीफ हुई है लेकिन उन्होंने अपने आप को फिल्मों से दुर कर लिया कई सालों के बाद सुमीत सहगाल सहाब ने साल 2010 में बलूड हेरोर फिल्म रॉक को प्रडूस किया जिसमें तनूर स्रीदता और उदिता गोश्वामी नजर आई थी इसके बाद सुमित सहगाल सहाब ने सुमित आर्ट नाम की कमपनी की सुरुआत की जिसमें डबिंग का भी काम किया जाता है सुमित सहगल सहाब ने बलूट एक्टरे सहरावानों की भती जी साहिन से साधी की थी जिसे से उनकी एक बेटी भी साइसा सहगल है हलाकि साधी के कुछ सालों बाद साहिन और सुमित का तलाक हो गया था और इसके बाद सुमित जी ने मसुहर अभिनितरी फरहनासे दुसरी साधी की और फिलहाल दोनों एक साथ अपना बिजनेस समाल रहे हैं और अच्छे से अपनी खुशा हाल जिंदगी जिरह हैं और दोस्तों देखते ही देखते बालोट के सुपरसीद अभिनिता सुमित सहगल सहाब आज 55 साल के हो गए हैं तो हम लोगों के तरफ से सुमित सहगल सहाब को जनम दिन की बहुत बहुत बधाई और वे जहां भी रहें खुश रहें अबाद रहें हम लोगों की चाहित हुआ है तो और ऐसे ही जनकारी के लिए अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब निके हैं तो प्लीज दोस्तो हमारा चैनल जरू सब्सक्राइब किज़ेगा और वीडियो को अभी तक लाइक निके हैं तो लाइक किज़ेगा शेयर किज़ेगा थांच दोस्तो हमारे वीडियो वाचिंग करने के लिए